हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Himansu Patel gardening. दोस्तों आप सभी को स्वागत है हमारे इस छोटे से और प्यारे से Terrace garden पर। दोस्तों आज हम दिखाएंगे आपको कि बहुत ज़्यादा गर्मी में कौन कौन सा पौधा हमने ग्रो किया है और कैसे उसका केयर कर रहे हैं। तो दोस्तों आप हमारे वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को एक लाइक, कमेंट और आप हमारे चैनल में पहली बार आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि जितना मैं वीडियो डालूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले और आप हमारे वीडियो को देख सके। तो दोस्तों देखिए हमारे यहाँ टेम्परेचर 40 डिग्री प्लस हो रहा है, फिर भी दोस्तों जितना भी पौधा हमने लगाया है सब हार्डी प्लांट है, थोड़ा इसलिए सरवाइव कर रहा है धूप को। दोस्तों देखिए यहाँ पर मैंने एक चांदनी का पौधा लगाया है, उस पर कलियाँ आ गया है। तो दोस्तों देखिए जितना भी मैंने पौधा लगाया है purtulaca और purslane है, तो दोस्तों purslane और purtulaca का बहुत ज़्यादा वेराइटी मैंने लगाया है। देखिए दोस्तों फूलों से भर गया है और कितना खूबसूरत लग रहा है। तो दोस्तों देखिए हमने ज़्यादा पौधा नहीं लगाया है, धूप में ज़्यादा पौधा मर रहा है, तो दोस्तों धूप से बचाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, इसलिए दोस्तों हमने summer में ज़्यादा पौधा छत के ऊपर नहीं लगाया। फिर भी दोस्तों देखिए हमारे पास जितना भी purtulaca और purslane का वैरायटी है उसमें फूलों से भर गया है और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। तो दोस्तों आप भी इस तरीके से purtulaca purslane का बहुत ज़्यादा वैरायटी आता है, तो दोस्तों आप लगा सकते हो। ये मेरे पास कुछ कलेक्शन था तो दोस्तों मैंने लगाया है, जो देसी वैरायटी है उसको मैंने लगाया है गमला में। तो देखिए दोस्तों आज भर भर के फूल आया है, देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। वाइट कलर्स है और जो पिंक कलर्स है, येलो कलर्स है, तो दोस्तों और जो ऑरेंज कलर थोड़ा है ये भी बहुत अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों देखिए आप भी इसको पट में लगा सकते हो। तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा धूप को सरवाइव कर लेता है और जो फूल खिलता रहता है। तो दोस्तों देखिए मैंने बहुत ज़्यादा पॉट्स में और जो पॉलीथीन में लगाए हुए purtulaca और purslane देखिए अभी बहुत ज़्यादा फूलों से भरा हुआ है, देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। दोस्तों इसको आपको ज़्यादा देखभाल करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको लगाने से पहले इसका जो सॉइल मिक्स है अच्छे तरीके से तैयार करना है और इसको आप कटिंग से लगा सकते हो। दोस्तों कटिंग से ये बहुत जल्दी लग जाता है और एक महीना दो महीने के बाद ये फूल देना स्टार्ट करता है। तो दोस्तों आप भी इस तरीके से लगा सकते हो और बहुत ज़्यादा फूल ले सकते हो और आपका गार्डन को सुंदर बना सकते हो।
और यहाँ पर देखिए दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत फूलों वाला पौधा है। देखिए मॉर्निंग ग्लोरी मैंने लगाया है। देखिए दोस्तों कितना कलरफुल फ्लावर है इसका। देखिए तो दोस्तों ये सुबह में इसका फूल खिलता रहता है तो देखने को बहुत ही अच्छा और सुंदर अनुभव होता है। तो दोस्तों देखिए ये ज़्यादा टाइम तक तो फूल नहीं खिलता है। दोस्तों मॉर्निंग ग्लोरी का देखिए मैंने ग्रो बैग में लगाया है और देखिए जो क्राउन डेजी का जो पौधा मेरे पास सूख गया था उसमें मैं इसका बेल को चढ़ा दिया हूँ। तो देखिए दोस्तों बहुत ज़्यादा फूल अभी खिल रहा है और मेरे गार्डन सुंदर लग रहा है। तो दोस्तों आप भी इसको लगा सकते हो आपका गार्डन में। तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा जो धूप को है बर्दाश्त कर लेता है पौधा। Summer का ये बहुत ही सुंदर और खूबसूरत पौधा है। तो दोस्तों देखिए मॉर्निंग ग्लोरी का बेल बहुत ज़्यादा फैल चुका है और देखिए अभी मेरे गार्डन में बहुत ज़्यादा फूल खिल रहा है और देखिए दोस्तों कितना सुंदर लग रहा है उसका फूल। तो दोस्तों इसको आप भी आपका गार्डन में लगा सकते हो और इसका जो फूलों का आनंद आप ले सकते हो। तो दोस्तों देखिए इसको मैंने जो वेस्ट मटेरियल है उसमें लगाया है, देखिए ग्रो बैग। तो दोस्तों मेरे पास पड़ा रहा था तो दोस्तों इसको मैं यूज करके लगा दिया हूँ। तो दोस्तों देखिए आज कितना ज़्यादा फूल और कितना खूबसूरत फूल खिल रहा है मेरे गार्डन। अब मेरे गार्डन में ज़्यादा पौधा नहीं है क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो रहा है और पौधा मर रहा है। तो दोस्तों देखिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि पौधा को बचाने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए कुछ पिटूनिया, बिनका और सोनाली का पौधा है देखिए, और बहुत ज़्यादा पौधा मर गया है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मेरा गार्डन का हालत क्या हो गया है और देखिए बहुत ज़्यादा पौधा नहीं है। तो दोस्तों देखिए जो purtulaca और purslane सिर्फ बचा है मेरे गार्डन में और कुछ सदाबहार का प्लांट। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर कुछ पॉलीबैग है, मैं कुछ पौधा लगाऊंगा, ये आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा।